क्या आपके घर में भी wifi कनेक्शन लगा हुआ है? क्या आप भी wifi का इस्तेमाल करते हैं? तो ऐसे में आपको ज़रूर पता होगा कि राउटर क्या होता है। लेकिन यहाँ पर राउटर में कुछ इंपॉर्टेंट बटन होते हैं, कुछ इंपॉर्टेंट सेटिंग होते हैं, राउटर सेटअप पेज होता है, जिसके बारे में आपको ज़रूर पता होना चाहिए। हेलो गाइस, मेरा नाम है manoj saru और technology gyan चैनल में आपका स्वागत है।
Crazy mother.
Wifi router में जो सबसे पहला इंपॉर्टेंट बटन आता है जिसका नाम है WPS। Well, इसके बारे में बहुत ही कम लोगों को पता है। बहुत से लोग सोचते हैं कि आखिर में wifi router में ये WPS का बटन किस लिए दिया होता है। वेल, मैं आपको बताना चाहूँगा यहाँ पर WPS का जो फुल फॉर्म होता है वो होता है wifi प्रोटेक्टेड सेटअप। वेल, इसकी मदद से आप किसी भी वायरलेस डिवाइस में या फिर कहें mobile में बिना पासवर्ड के wifi को कनेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर आपको किसी भी तरह के पासवर्ड की ज़रूरत नहीं होगी। फॉर एग्जांपल मान लो अगर आपका फ्रेंड या फिर फैमिली या फिर कोई भी रिलेटिव घर पे आता है और वो आपसे wifi को कनेक्ट करने के लिए कहता है, तो ऐसे में आप उसके साथ पासवर्ड को शेयर नहीं करना चाहते, तो यहाँ पर आप उस यूजर के mobile के सेटिंग्स में जा सकते हैं, wifi पे क्लिक कर सकते हैं और वहाँ पर आपको मोर पे क्लिक करने के बाद आपको wps button का ऑप्शन मिल जाएगा। इसके बाद आप अपने wifi के राउटर पे जाते हैं और वहां पर WPS का बटन दबाते हैं तो कुछ सेकंड बाद उस mobile में wifi connect हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको किसी भी तरह के पासवर्ड की जरूरत नहीं है। इसके अलावा यहाँ पर आपको WPS पिन भी मिल जाता है। अगर आप पिन भी इस्तेमाल करना चाहते हैं, उसे पासवर्ड नहीं बताना चाहते, तो ऐसे में आप वहां पर पिन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद जो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज आता है wifi router के अंदर, वो है lan port और wan port. तो यहाँ पर बहुत से लोग कंफ्यूज हो जाता है कि भैया आखिर में जो हमें wifi प्रोवाइडर की तरफ से जो भी केबल मिला है उसे वैन में कनेक्ट करें या फिर लैन में कनेक्ट करें। तो यहाँ पर बहुत आसान है, आपको कंफ्यूज नहीं होना है। वैन का जो फुल फॉर्म होता है वो होता है वाइड एरिया नेटवर्क। अगर आपको अपने घर के आसपास एक wifi नेटवर्क बनाना है, यानी आप अपने mobile में, computer में, लैपटॉप में जो भी wifi इस्तेमाल करना चाहते हैं उस नेटवर्क केबल की मदद से, यानी राउटर की मदद से, तो ऐसे में जो भी केबल है उसे आप वहां पर वैन नेटवर्क में यानी wan port में कनेक्ट करेंगे। तो उसके बाद आपके आसपास एक wifi नेटवर्क बन जाएगा और उसके बाद आप वहां पे wifi को इस्तेमाल कर सकते हैं, यानी इंटरनेट को इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा मान लीजिए अगर आपको उसी नेटवर्क को आसपास के computer से कनेक्ट करना है, आसपास के computer में एक केबल की मदद से इंटरनेट एक्सेस करना चाहते हैं, तो ऐसे में आप वहां पर lan port का इस्तेमाल कर सकते हैं और आसपास के computer में लैन केबल की मदद से जो भी इंटरनेट कनेक्शन है उसे कनेक्ट करके एक्सेस कर सकते हैं। इसके बाद जो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट बटन आता है wifi router के अंदर, जिसका नाम है reset button. जी हाँ, आपने wifi router के अंदर reset button को जरूर देखा होगा। तो यहाँ पर reset button को जैसे ही आप wifi router में प्रेस करते हैं तो आपके wifi router में जो कुछ भी आपने सेटिंग कर रखा है, जो भी wifi का नाम डाल रखा है, जो भी यूजर नेम पासवर्ड डाल रखा है नेटवर्क कंपनी का, या फिर कुछ भी पासवर्ड सेट कर रखा है, या फिर कुछ भी आपने wifi router में सेटअप कर रखा है, वो सारा का सारा डिलीट हो जाएगा और एक नए राउटर की तरह बन जाएगा। जिस तरह आप एक नया राउटर लेते हैं सेम उसी तरह वहां पर वो राउटर बन जाएगा। इसके बाद जो अगला इंपॉर्टेंट सेटिंग आता है wifi router के अंदर, वो है wifi का पासवर्ड चेंज करना और नाम को बदलना। जी हाँ, बहुत से लोगों को नहीं पता होता कि आखिर में हमारे wifi का जो भी आपके घर में wifi लगा हुआ है उसका नाम और पासवर्ड किस तरह से चेंज करें। तो ये बहुत ही आसान है। तो इसके लिए सबसे पहले आपको अपने mobile के सेटिंग्स में जाना है, जिसमें भी wifi कनेक्टेड है वही mobile इस्तेमाल करें। तो यहाँ पर हम wifi जब पे जाते हैं और यहाँ पर देखना है कि आपके mobile में कौन सा wifi connect है, उस पर आपको क्लिक करना है। तो जैसे आप उस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा गो टू वेब पेज का, जहाँ पे एक आईपी एड्रेस लिखा होगा, देखिए ये रहा। तो आपको बस इस पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर आप अपने wifi का जो भी नाम चेंज करना चाहते हो वो यहाँ पर आप नाम चेंज कर सकते हैं, या फिर आप जो भी पासवर्ड लगाना चाहते हैं वो पासवर्ड आप यहाँ पर लगा के सिंपली सेव पे क्लिक करके अपने पासवर्ड को चेंज कर सकते हैं या फिर यूज़र नेम को चेंज कर सकते हैं। इसके बाद जो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट सेटिंग्स आता है wifi router में, वो है wifi router के वेब पेज में admin password को सेट करना। जी हाँ, बहुत से लोग अपने wifi router के वेब पेज में किसी भी तरह का admin password नहीं लगाते। इसका नुकसान क्या है? फॉर एग्जांपल मान लो अगर आपका फ्रेंड या फिर रिलेटिव कभी आपके घर आता है और वो आपसे बोलता है wifi को कनेक्ट करवा दो, और ऐसे में आप उसके पासवर्ड नहीं बताना चाहते और wifi connect करके दे देते हैं, तो वहाँ पर अगर वो wifi उसके डिवाइस में कनेक्ट है तो वहाँ पर वो अपने mobile के सेटिंग्स में जाके जहाँ पर भी wifi connect है उस पर क्लिक करके वहाँ पर आपको एक गो टू वेब पेज का ऑप्शन मिल जाएगा। तो उस पर क्लिक करने के बाद वो यूज़र आपके wifi पासवर्ड को आसानी से देख सकता है और उसे बदल भी सकता है, या फिर कुछ भी अगर wifi router में चेंजेस करना है तो वो आसानी से कर सकता है। लेकिन यहाँ पर अगर आप admin password लगा देते हो वेब पेज पे तो वो वहाँ पर किसी भी तरह का छेड़खानी नहीं कर सकता, वो किसी भी तरह के wifi पासवर्ड को नहीं देख सकता, भले ही उसके mobile में वो wifi connect ही क्यों ना हो। तो यहाँ पर आपको ये admin password लगाना बेहद ज़रूरी है अपने wifi router के वेब पेज में, जो कि बहुत ही आसान है। तो इसके लिए सबसे पहले आपको अपने computer या फिर mobile के ब्राउज़र में आना है और यहाँ पर जो भी वेब पेज का एड्रेस है वो आपको यहाँ पर टाइप करना है one nine two dot one six eight dot one dot one, या फिर आप चाहे तो अपने mobile के सेटिंग्स में जा सकते हैं और वहाँ पर wifi पे क्लिक कर सकते हैं। और wifi पे क्लिक करने के बाद वहाँ पर आपको गो टू वेब पेज का ऑप्शन मिल जाएगा। तो उसके नीचे आपको एक एड्रेस लिखा होगा, तो वही एड्रेस आप अपने mobile के ब्राउजर पे जाके टाइप कर सकते हैं या फिर यहाँ पर अपने computer के ब्राउजर में, या फिर आप चाहे तो mobile के उसी आईपी एड्रेस पे क्लिक करके जो भी वेब पेज है वो ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर मैं सिंपली अपने computer में ओपन करने वाला हूँ। तो चलिए मैं इसे ओपन करता हूँ ताकि मैं आपको अच्छे से सेटिंग्स के बारे में बता सकूँ। तो जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे, ये आईपी एड्रेस ओपन करेंगे तो ये आपको कुछ इस तरह का दिखाई देगा। हो सकता है कि आपका जो wifi router है वो अलग हो, तो यहाँ पर आपको कुछ अलग सेटिंग्स दिखाई दे। तो यहाँ पर आपको बस एडवांस पे क्लिक करना है। तो एडवांस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा सिस्टम टूल्स का, तो आपको इस पर क्लिक करना होगा। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एक और ऑप्शन मिलेगा पासवर्ड का। तो ये ऑप्शन यहाँ पर आपको चेक करना होगा क्योंकि दूसरे तरह के राउटर में ये सेटिंग्स हो सकता है दूसरी जगह आपको मिले। तो मैं पासवर्ड पे क्लिक करता हूँ। तो जैसे आप पासवर्ड पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आप अपना यूज़र नेम डाल सकते हैं और जो भी आप पासवर्ड यहाँ पे सेट करना चाहते हैं, जैसे कि मैं ये मान लो ये सेट कर दिया मैंने, तो यहाँ पर आप जो ऊपर पासवर्ड डालोगे सेम वही पासवर्ड यहाँ पर आपको नीचे भी डालना है। उसके बाद आपको सिंपली सेव पे क्लिक कर देना है।
तो सेटिंग को सेव करने के बाद आपको ब्राउज़र को क्लोज कर देना है या फिर wifi को डिस्कनेक्ट कर दीजिए या फिर आप दूसरे डिवाइस में जाके चेक कर सकते हैं। तो वहाँ पर जाके वेब ब्राउज़र में वही एड्रेस सेम टाइप करें वन नाइन टू डॉट जो भी एड्रेस है, और जैसे आप उस पर एंटर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर वो आपसे एक पासवर्ड मांगेगा, यूज़र नेम और पासवर्ड। अगर उस यूज़र के पास यूज़र नेम और पासवर्ड है तो वो आपके wifi सेटअप पेज को या फिर जो भी पेज है उसे एक्सेस कर सकता है और पासवर्ड को देख सकता है या फिर उसमें कुछ भी चेंजेस कर सकता है। अगर उसके पास आईडी पासवर्ड नहीं है तो वो इसे एक्सेस नहीं कर सकता। इसलिए आपको यहाँ पर कहा जाता है कि अपने wifi router के जो भी वेब पेज है उसमें एडमिन और यूजर पासवर्ड लगा के रखें। इसके बाद जो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट सेटिंग आता है वो है कनेक्टेड wifi यूजर का पता लगाना, यानी कनेक्टेड डिवाइस का पता लगाना। हम में से कई लोग चाहते हैं, कई लोग सोचते हैं कि फिलहाल अभी हमारे wifi से कौन कौन से डिवाइस कनेक्ट हैं और फिलहाल अभी हमारा जो wifi है वो कौन-कौन इस्तेमाल कर रहा है और किस-किस डिवाइस में इस्तेमाल कर रहा है। तो वेल ये सब आप बहुत आसानी से पता लगा सकते हैं wifi router सेटअप पेज के अंदर। तो इसके लिए सबसे पहले आपको अपने mobile के सेटिंग्स पे जाना है और यहाँ पर आपको wifi पे क्लिक करना है। wifi पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको देखना है कि आपका जो भी wifi connect है उस पर आपको क्लिक करना है। उस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको गो टू वेब पेज का ऑप्शन मिलेगा। आपको सिंपली इस पर क्लिक करना है या फिर आप यही सेम एड्रेस अपने computer के ब्राउजर में भी टाइप कर सकते हैं और वेब पेज को ओपन कर सकते हैं। तो चलिए मैं यहाँ पे सिंपली इसे क्लिक करता हूँ और जो भी ये वेब पेज है वो ओपन हो चुका है। इसके बाद अब आपको क्या करना है, सिंपली यहाँ पर एडवांस पे क्लिक करना है। एडवांस पे क्लिक करने के बाद अब आपको यहाँ पर आना है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा जिसका नाम है वायरलेस। तो जैसे ही आप वायरलेस क्लाइंट लिस्ट पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपको राइट साइड में वायरलेस क्लाइंट लिस्ट शो हो जाएगा, जहाँ पर एक होस्ट नेम लिखा होगा। तो यही होस्ट नेम के सामने जो भी नाम लिखे हुए हैं ये डिवाइसेस है या फिर कहे यूज़र नेम है जो आपका wifi फ़िलहाल इस्तेमाल कर रहे हैं या फिर जिस भी डिवाइस में आपका wifi इस्तेमाल हो रहा है। इसके बाद जो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट सेटिंग आता है जिसका नाम है wifi स्पीड को कंट्रोल करना या फिर कहे bandwidth को कंट्रोल करना। जी हाँ, अक्सर आपके घर में कोई भी रिलेटिव आता है, फ्रेंड्स आता है, तो वो आपसे बोलते हैं भैया wifi connect कर दो, आप उन्हें कनेक्ट करके दे देते हैं, तो वो इस्तेमाल करता है तो आपके डिवाइस में जो भी इंटरनेट स्पीड है वो थोड़ा सा स्लो हो जाता है, क्योंकि जो भी इंटरनेट स्पीड है वो आपस में बढ़ जाता है, जिसकी वजह से स्पीड जो स्लो हो जाती है। लेकिन यहाँ पर अगर आप किसी भी यूज़र को स्पेसिफिक एक यूज़र को एक लिमिटेड स्पीड देना चाहते हैं कि भैया हाँ इसको एक M B P S, पचास के बी पी एस, दो सौ के बी पी एस, पाँच सौ के बी पी एस की स्पीड इसको दे देते हैं, बाकी की स्पीड मैं इस्तेमाल करना चाहता हूँ, तो यहाँ पर आप आसानी से bandwidth को कंट्रोल कर सकते हैं, ये सब कर सकते हैं, बहुत आसान है। तो bandwidth को कंट्रोल करने के लिए सबसे पहले आपको अपने wifi router के वेब पेज में आना है और यहाँ पर आपको bandwidth कंट्रोल का ऑप्शन मिल जाएगा, तो आपको इस पर क्लिक करना है। तो जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको एक स्टेटस का ऑप्शन मिल जाएगा। हो सकता है ये आपके में डिसेबल हो, अगर डिसेबल हो तो यहाँ पर इसे इनेबल कर लीजिए। और उसके बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा ऑल द होस्ट, तो आपको इस पर क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ पर जिस भी यूज़र को आपको एक स्पीड लिमिट देनी है तो उसे स्पेसिफिक होस्ट पे सिलेक्ट कर लीजिए और उसके बाद यहाँ पर उस यूज़र का आईपी एड्रेस डाल दीजिए।
यहाँ पर फॉर एग्जांपल ये मैं आईपी एड्रेस डाल देता हूँ और उसके बाद यहाँ पर लिखा हुआ है गारंटीड bandwidth, मतलब उस यूज़र को आपको इतनी स्पीड लिमिट देनी है कि मतलब इतना तो गारंटी उसके पास जाए। फॉर एग्जांपल आप चाहते हो कि वो यूज़र कम से कम एक एमबीपीएस की स्पीड तो इस्तेमाल कर पाए, तो यहाँ पर आप उसे दे सकते हो अप मतलब मैक्सिमम लिमिट, और यहाँ पर डाउन लिमिट यहाँ पर आप कितना भी दे सकते हो। और उसके बाद आप चाहे तो यहाँ पर रेस्ट्रिक्टेड bandwidth भी ऐड कर सकते हो, यानी आप चाहते हो कि इतना bandwidth से ज़्यादा वो इस्तेमाल ना कर पाए तो यहाँ पर वो आप ऐड कर सकते हैं, या फिर आप चाहते हो इसे ब्लैंक भी छोड़ सकते हैं। और उसके बाद सिंपली यहाँ पर आप ऐड पे क्लिक कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर हो सकता है आपके wifi router का जो भी वेब पेज है वो थोड़ा सा अलग हो, मेरा अलग हो, क्योंकि यहाँ पर मैं राउटर अलग इस्तेमाल कर रहा हूँ, आप अलग कंपनी का राउटर इस्तेमाल कर रहे हैं, तो यहाँ पर जो भी डिज़ाइन है वेब पेज का वो थोड़ा सा अलग आपको मिल सकता है। तो यहाँ पर आपको कंफ्यूज नहीं होना है, बस जितने भी wifi router होते हैं सब में लगभग यही इस्तेमाल होता है। इसी तरह से आप सेटिंग्स को कर सकते हैं, बस आपको उस ऑप्शन को वहाँ पर ढूंढना होता है। आई होप दोस्तों अब आपको wifi router के बारे में जो भी बटन्स है और जो भी उनकी सेटिंग्स है, इंपॉर्टेंट सेटिंग्स, उसके बारे में अब आपको अच्छे से पता चल गया होगा। तो बस यार इस वीडियो के लिए बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर देना, कमेंट करके बताना कि आपको ये वीडियो कैसा लगा, और हो सके तो इस वीडियो को शेयर कर देना ताकि और लोगों को भी इसके बारे में जानकारी मिल सके। और अगर आपको इसी तरह के वीडियोस पसंद है तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, बेल आइकन पर जरूर दबाना ताकि मैं जब भी कोई नया वीडियो अपलोड करूँ तो उसकी जानकारी आपको सबसे पहले मिल सके। तो मिलता हूँ मैं आपको एक और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।